Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज आपके लिए मैं एक Moral Story लेकर आई हूँ। इसका टाइटल है Androcles and the Lion. ये जो वर्ड है इसको प्रोनाउंस करेंगे Androcles, Androcles, और ये जो है लायन, तो ये आदमी का नाम है और ये है लायन, शेर। अभी story पढ़ के और बहुत सारे वर्ड मीनिंग है सीखने के लिए, आपके लिए हाईलाइट भी किए हैं और इनको समझेंगे। साथ ही में जो भी ग्रामर स्ट्रक्चर आएगा वो भी आपको बताती हुई चलूंगी। तो आइए शुरू करते हैं। Long long ago there lived a kind, gentle and courteous man called Androcles. Long long ago, बहुत समय पहले, एक लिव्ड है तो रहता था, काइंड मीन्स जिसमें दया भावना होती है, और जेंटल होता है जो दूसरों के साथ काफी विनम्रता से पेश आता है, जेंटल, जो किसी को चोट नहीं पहुंचाता तो उसको भी बोलते हैं जेंटल। कर्टियस, कर्टियस मीन्स विनम्र, जो दूसरों के प्रति आदर भावना रखता है। और यहाँ पे भी लिखा हुआ है कर्टियस मीन्स पोलाइट, विनम्र। ठीक है, तो ये पूरा सेंटेंस हुआ। और कॉल्ड Androcles, तो उसका नाम था Androcles. पूरे सेंटेंस का मतलब ये हुआ, Androcles नाम का एक काइंड, दयालु, जेंटल, सौम्य बोल सकते हैं, कर्टियस विनम्र, तो कर्टियस आदमी रहता था बहुत साल पहले। But he had a very cruel master. Cruel का मतलब होता है क्रूर, ठीक है, क्रूअल मीन्स क्रूर, क्रूरता से भरा, जो दूसरे के ऊपर अत्याचार करता है उसको बोलते हैं क्रूअल। उसका जो मास्टर था वो कैसा था, वो बहुत ही क्रूर था। आप ऐसे भी बोल सकते हो कि जो दूसरों को नुकसान पहुंचाता है, पीड़ा दर्द देता है, उसको बोलते हैं cruel. In those days kings, nobles and other wealthy men used poor people as their slaves. Slaves मतलब यहाँ पे गुलाम। इन those days, तो उन दिनों में क्या होता था, जो भी किंग्स होते थे, राजा, नोबल्स हो गए जो ऊंचे घरों से ताल्लुक रखते हैं, ऊंचे घरों के लोग होते हैं, अदर वेल्दी मैन, मैन का प्लूरल हो गया मेन, लोग, वेल्दी मीन्स अमीर लोग, यूज्ड पुअर पीपल, तो वो गरीब लोगों को यूज करते थे, इस्तेमाल करते थे, उनका फायदा उठाते थे और उनको अपना गुलाम बना के रखते थे। Androcles was a slave, तो Androcles जो है वो भी एक गुलाम था। The slaves were forced to work for their masters, और जो स्लेव्स होते थे, गुलाम होते थे, फोर्स्ड मतलब उनको फोर्स किया जाता था, मजबूर किया जाता था अपने मास्टर्स, अपने मालिकों के लिए काम करने के लिए। यहाँ पे स्लेव्स है, प्लूरल है, इसलिए हमने वर्ब का यूज किया है, वो भी प्लूरल वर्ब का यूज किया है। They had to do what their masters told them. अब वो जो स्लेव्स होते थे, गुलाम, उनको करना पड़ता था जो भी उनके मालिक उनको बोला करते थे करने के लिए। मास्टर्स टोल्ड देम, जो भी उनके मालिक उनको बताया करते थे। टेल का पास्ट टेंस हो गया टोल्ड, बताया करते थे। They had no freedom, no rights. Freedom mean स्वतंत्रता और राइट्स होता है अधिकार। तो ना तो उनकी कोई स्वतंत्रता थी, वो जब उनको बोला जाएगा काम करने के लिए जिस टाइम पे भी, तो उनको काम करना पड़ेगा, फ्री नहीं हो सकते और उनके कोई अधिकार भी नहीं थे। Even when they were unhappy with their master, they could not leave him. Even when, इसका मतलब है कि यहाँ तक कि अगर वो अनहैप्पी, नाखुश होते थे या दुखी होते थे, खुश नहीं होते थे अपने मालिकों से, तो भी वो उनको छोड़ के नहीं जा सकते थे। They could not leave him. They were bound by law, bound by law to obey their master, however wicked, wicked he might be. यहाँ पे बाउंड बाय लॉ, इस फ्रेज का मतलब है strictly forced to follow the laws, कि नियम कानून का पालन करना। तो वो बंधे हुए थे या बोल सकते हैं बाध्य थे। They were bound by law, कानून के द्वारा वो लोग बाध्य थे ओबे, पालन करने के लिए अपने अपने मास्टर्स की आज्ञा। However wicked he might be, जितना भी क्रूर हो, तो विकेड यहाँ पे धूर्त, क्रूर, दुष्ट, तो कितना भी खराब हो उनका मास्टर, ही माइट बी, जितना भी खराब हो उनका मास्टर, फिर भी वो कानून के द्वारा जो है बंधे हुए थे, बाध्य थे। Androcles did not like his heartless wicked master. तो Androcles जो था, did not like, उसे पसंद नहीं था अपना मास्टर, क्योंकि वो क्या था, दो चीजें बोल सकते हैं, दुष्ट था, विकेड था, और वो था हार्टलेस। हार्टलेस मीन्स जिसमें दया भावना बिल्कुल भी नहीं होती, तो इसलिए वो अपने मास्टर को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। His master starved his slaves. उसका मालिक जो है, स्टार्व मतलब खाना नहीं देना या भूखा रखना, अपने गुलामों को खाना नहीं देता था, भूखा रखता था। एंड ऑफन विप्ड देम, और अक्सर, ऑफन मीन्स अक्सर, और विप का मतलब होता है चाबुक मारना, तो उनको चाबुक भी मारता था। Androcles felt that even death was better than serving such a master. So Androcles feel का पास्ट टेंस हो गया फेल्ट, महसूस करता था, इवन डेथ कि मरना भी वाज बेटर, बेहतर था, देन, ये कंपैरिजन के लिए यूज किया गया है, कंपेयर तुलना के लिए, कि सर्विंग मतलब काम करने के लिए अपने ऐसे मालिक के लिए बेहतर होगा कि वो मर जाए। तो Androcles ये सोचता भी था, उसको ऐसा महसूस होता था कभी-कभी। He kept looking out for a good opportunity.
केप्ट लुकिंग आउट फॉर मतलब कि वो देखता रहता था एक अच्छे अवसर की तलाश में, हमेशा रुका रहता था या चाहता था कि कोई ऐसा अवसर आए जब भाग निकलूं। अपॉर्चुनिटी मीन्स अवसर। At the first chance he got, और जब उसको अपना पहला मौका मिला, पहला अवसर मिला, he escaped from the clutches, clutches of his cruel master. जब उसको अपना पहला मौका मिला, ही एस्केप्ड, वहां से भाग निकला। क्लचेस मतलब चंगुल से या पकड़ से, अपने क्रूर मालिक की पकड़ से, और वहां से भाग निकला। Now although Androcles had thus run away, he was not a coward. Coward means डरपोक, और ऑल्दो हालांकि Androcles इस तरीके से, हैड दस मीन्स इस तरीके से भाग गया था, रन अवे भाग गया था, लेकिन वो बिल्कुल भी एक कायर या डरपोक नहीं था। He took shelter in a forest, तो उसने शेल्टर लिया, शरण ली एक जंगल में। He was not afraid of the wild beasts, वो भी बिल्कुल डरता नहीं था जंगली जानवरों से। बीस्ट मतलब जंगली जानवर, दैट रोम्ड द फॉरेस्ट, जो कि जंगल में घूमा करते थे। He did not mind that he had no roof over his head, और उसको बिल्कुल भी खराब नहीं लगता था, दुख नहीं होता था कि कोई छत नहीं है उसके सिर के ऊपर। डिड नॉट माइंड, एक छत न होने का उसको बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता था। He was happy that he was free as a bird, तो वो तो ये देखकर खुश था कि वो अभी फ्री है, बिल्कुल स्वतंत्र है एक चिड़िया की तरह। To go wherever he wished, कि वो जा सकता है अब वेर एवर, जहां कहीं भी, ही विश्ड वो चाहता है। One day as he was wandering in the forest, तो एक दिन जब वो इधर उधर एमलेसली घूम रहा था। वॉन्डरिंग का मतलब है बिना किसी कारण से, बिना किसी एम के, लक्ष्य के इधर उधर घूमना, बस यहाँ वहां घूम रहा था। He suddenly came face to face with a lion. Suddenly अचानक वो आ गया, आमने सामना हो गया उसका एक शेर के साथ। His first reaction was to turn and flee, तो उसका, उसकी पहली प्रतिक्रिया ये थी कि वो मुड़े और वहां से भाग जाए। फ्ली मतलब to run away, to escape, वहां से भाग जाए। But then he saw that the lion had not moved on seeing him, पर तब उसने देखा कि जो लायन है, शेर है, वो तो वहां से हिला नहीं है उसको देखकर। On seeing him, it neither growled nor roared, वो न तो ग्राउल मीन्स गुर्राया और रोर्ड मीन्स दहाड़ा जोर से, तो ना तो उसने गुर्राया ना वो, ना ही वो दहाड़ा जोर से। इनफैक्ट वास्तव में it looked at him piteously, piteously pity से बना है ये, P I T Y, pity means दया। तो इनफैक्ट वास्तव में शेर ने Androcles की तरफ देखा एक दया भावना से, as if it was in great pain, जैसे कि वो हो बहुत ही दर्द में।
यहाँ भी देखिए इन अ पिटियस मैनर, एक दया की भावना से। Androcles पॉज्ड, पॉज का मतलब है फिर रुकना, वो रुका। Then he moved very cautiously, cautiously सतर्कता के साथ, केयरफुल होकर। फिर वो चला काफी सतर्कता के साथ टुवर्ड्स द लायन, लायन की ओर स्टेप बाय स्टेप, एक एक कदम लेके। The lion moaned and whimpered, तो जो लायन था, जो शेर था, तो moan means painful sound, to make painful sound, दर्द भरी आवाजें निकालना, और विम्पर्ड है क्राइड पेनफुली, दर्द के मारे चिल्लाया। तो यहाँ पे शेर जो है वो दर्द हो रहा है उसे किसी चीज का, तो वो इसकी वजह से पेनफुल साउंड निकाल रहा है और चिल्ला भी रहा है। Please help me, its eyes seem to say, तो उसकी आँखों में ये लिखा हुआ था या महसूस हो रहा था कि वो कह रही है कि मुझ मेरी मदद करो। When Androcles Drew नियर, जब Androcles उसके पास गया, ठीक है, ड्रू नियर मतलब उसके पास गया, the lion lowered its head, तो लायन ने नीचे झुकाया अपना sir, and began to lick its paw, और उसने लिक मतलब चाटना शुरू किया अपने पॉ पंजों को। Then Androcles saw that the lion's paw was wounded, sore and swollen. तब लायन ने देखा, Androcles ने सॉ देखा कि जो शेर का पंजा है वुंडेड मतलब उसमें घाव है, वुंडेड वुंड का मतलब होता है घाव, तो वुंडेड है कि वो घाव से भरा हुआ है। सोर है, तो सोर का मतलब है कि जिसमें दर्द हो रहा हो उसको बोलते हैं सोर, घाव लगने से जब दर्द हो। और स्वोलन है कि कुछ स्वेलिंग आ गई हो, जब सूज गई हो चोट। तो ये तीनों चीजें देख लीजिए, वुंडेड घाव होना, सोर हो गया दर्द होना, और सोलन हो गया सूज गया था, तो उसका जो पंजा था ये हो गया था उसमें। ऑन अ क्लोजर लुक, जब उसने पास से उसको देखा, Androcles notice that the big thorn had pierced one of the lion's toes. तो पास से देखने पर Androcles ने नोटिस किया, उसको पता चला कि एक बहुत ही बड़ा कांटा, थॉर्न मीन्स कांटा, हैड पियर्स चुभ गया था, पियर्स मतलब चुभना, on one of the lion's toes, तो लायन के एक पंजे में बड़ा सा कांटा चुभ गया था। So this is the cause of the lion's distress thought Androcles. तो Androcles ने सोचा कि ओके यही है कारण इस शेर के डिस्ट्रेस का। डिस्ट्रेस मीन्स ग्रेट ट्रबल, इसके कष्ट का, संकट का कारण ये कांटा है। Summoning up, summoning up all the courage, Androcles stretched his hand slowly towards the injured paw. तो समनिंग का मतलब है इकट्ठा करना, यहाँ पे है जुटाना, इकट्ठा करना, यहाँ पे लिखा भी हुआ है trying to be brave, summoning up all the courage. तो हिम्मत जुटाते हुए हुए Androcles ने स्ट्रेच मतलब फैलाया अपना हाथ स्लोली धीरे से, इंजर्ड मतलब घाव लगा हुआ था जिस पंजे में उसकी ओर। He was afraid that the lion would attack him if he touched its swollen paw. वो डरा हुआ था कि अगर उसने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया, हो सकता है कि जो शेर है वुड अटैक हिम, वो उसके ऊपर हमला करे अगर वो छुएगा उसके सूजे हुए पंजे को। But the lion seemed to understand his good intention. तो इंटेंशन मतलब पर्पस, उसके मन की इच्छा, उसकी इंटेंशन। तो लेकिन ऐसे लगा उसको कि जो शेर है वो समझ रहा है कि उसकी अच्छी भावना है इसके पीछे या अच्छे इरादे हैं इसके पीछे। Androcles took the paw in his left hand. अब Androcles ने लिया शेर का लेफ्ट बायां पंजा अपने हाथ में। डेफ्टली, तो डेफ्टली मीन्स कुशलता से, स्किलफुली एंड क्विकली, कुशलता से और जल्दी से। He pulled out the thorn, उसने वो कांटा निकाल दिया। Then tearing a piece of his own clothing, फिर टीयरिंग मतलब फाड़कर एक पीस मतलब टुकड़ा अपने खुद के कपड़े का। The kind man bound up the lion's injured paw, तो उस दयालु आदमी ने बाउंड मतलब कि लपेटा शेर का जो घायल पंजा था उसको उस कपड़े से लपेट लिया। To his surprise and wonder the lion then licked his arm as if to show gratitude. उसे सरप्राइज आश्चर्य हुआ, वंडर हैरानी हुई ये देखकर। और फिर लायन ने क्या किया, उसका हाथ लिया, उसको चाटा, जैसे कि या बोल सकते हो कि मानो कि वो अपना ग्रेटिट्यूड दिखा रहा हो, कृतज्ञता दिखा रहा हो उसके प्रति। कृतज्ञता मीन्स थैंकफुलनेस, thank you बोल रहा हो उसको या आभार व्यक्त कर रहा हो उसके प्रति। Androcles remained with the lion till it could walk again. तो Androcles जो था वो रहा लायन के साथ, शेर के साथ, जब तक कि वो फिर से चलने ना लग गया। He would hunt in the forest and share his food with the helpless beast. तो Androcles जो था वुड हंट, वो शिकार करता था जंगल में और जो भी खाना होता था शेयर his food उसको बांटता था, बांट के खाता था विद द हेल्पलेस बीस्ट, असहाय जानवर के साथ उसको बांट लेता था। Every day he would clean and dress the lion's wound. Every day हर रोज वो क्लीन साफ करता था और ड्रेसिंग कर लेता था, फिर एक कपड़े को बांध देता था लायन के घाव में। Soon the lion was able to move about. अब जल्द ही जो शेर था वो आसपास घूमने में सक्षम हो गया। Many times it followed Androcles wherever he went. और कई बार वो पीछा करता था या साथ साथ चलता था, फॉलो करता था Androcles को जहां भी वो जाता था। Wherever he went, go का पास्ट टेंस है went. In the meanwhile Androcles master had complained to the authorities that his slave Androcles had run away. Meanwhile इसी दौरान जो Androcles का मालिक था उसने कंप्लेन शिकायत की थी। हैड के साथ वर्ब थर्ड फॉर्म लगी है पास्ट परफेक्ट में उसने शिकायत की थी हायर अथॉरिटीज से, अपने सीनियर से, अधिकारियों से कि जो उसका गुलाम था Androcles हैड रन अवे, वो भाग चुका था या वहाँ से भाग गया था। Soldiers were sent in all directions to capture capture Androcles. Soldier सैनिक वर सेंट भेजे गए। सोल्जर्स प्लूरल में इसलिए हमने वर यूज किया है। सैनिक भेजे गए हर एक दिशा में Androcles को गिरफ्तार करने के लिए, पकड़ने के लिए, कैप्चर करने के लिए। They search for him high and low but couldn't find him. तो उन्होंने, सारे सैनिकों ने उसको ढूंढा ऊपर नीचे, लेकिन उसको ढूंढ न सके। एट लास्ट आखिरकार they came to the forest where Androcles lived. वो उस जंगल में पहुँचे जहाँ पे Androcles रहता था। It so happened that Androcles had gone out alone that day. तो हुआ यूँ कि उस दिन हैड गॉन आउट बाहर गया था अकेले, उस दिन Androcles अकेले बाहर गया था। While the lion rested near the cave, जबकि जो शेर था वो आराम कर रहा था गुफा के आगे, गुफा के पास। Both of them fell into the hands of the soldiers. तो दोनों के दोनों पकड़े गए सोल्जर्स के द्वारा। Fell into the hands of, तो आप ऐसे ही बोल सकते हो कि दोनों के दोनों सैनिकों के हाथ लग गए। The soldiers took them back to the city, और वो सैनिक टुक देम बैक उनको वापस ले गए शहर की तरफ। They put Androcles in chains in the prison. उन्होंने डाल दिया Androcles को चेन्स मतलब चेन पहनाकर, जंजीरें पहनाकर और एक जेल में। The lion was caged, और जो शेर था उसको भी पिंजरे में बंद कर दिया। In those days people were who were found to be guilty of a serious crime were fed to the wild beasts. In those days उन दिनों लोग जो कि गिल्टी दोषी पाए जाते थे किसी भी सीरियस क्राइम गंभीर अपराध के लिए कोई भी जो दोषी पाए जाते थे उन्हें वर फेड उन्हें खिलाया जाता था जंगली जानवरों के आगे, जंगली जानवरों को खिला दिया जाता था। कहने का मतलब है जंगली जानवरों के आगे उनको फेंक दिया जाता था और जानवर उनको खा जाते थे, तो ये उनकी पनिशमेंट होती थी। एज पनिशमेंट, पनिशमेंट मतलब सजा के तौर पर ये किया जाता था। Running away from one's master was very serious crime at that time. और अपने खुद के मालिक के चंगुल से भाग निकलना ये तो बहुत ही गंभीर अपराध होता था एट that time उस समय। देयरफॉर इसलिए Androcles टू, Androcles को भी was to be thrown to the wild beasts, उसको भी जंगली जानवरों के आगे उसको फेंक दिया जाना था। Was to be thrown means फेंक दिया जाना था, तो ये उसको भी अपराध की सजा मिलती। तो इस फोटो में आप देख सकते हो Androcles यहाँ बैठा है और ये वाला शेर है जिसकी उसने मदद करी थी। On the appointed day means निर्धारित दिन पर, जो भी दिन निर्धारित किया गया था कि Androcles को सजा मिलेगी, the emperor arrived at the circus and took his place. जो बादशाह था वो पहुँचा सर्कस देखने के लिए और उसने अपना स्थान ग्रहण किया, took his place. The crowds cheered loudly. Crowd means भीड़, चीयर्ड मतलब जोर जोर से उसने नारे लगाए या जोर जोर से चिल्लाई। The trumpeters, trumpeters blew the trumpet. Trumpet का मतलब होता है तुरही बजाना, एक लंबा सा इंस्ट्रूमेंट होता है उसको बजाते हैं और उसको बजाने वाले कहलाए जाते हैं ट्रम्पेटर्स। तो जो तुरही बजाने वाले थे उन्होंने जोर जोर से तुरही बजाई सर्कस में। And Androcles was brought into the arena. Arena मतलब a ground surrounded by seats on all sides for sports and other public events. तो उस एरिया में जहाँ जो चारों साइड से सीट से घिरा हुआ था, तो वहाँ पे Androcles को लाया गया। वॉज ब्रॉट लाया गया। His chains were unbound, उसकी जो जंजीरें थी वो खोल दी गई। अनबाउंड, बाउंड बांधना, अनबाउंड मतलब खोलना। He felt weak and dismayed. Dismayed का मतलब होता है सैड, तो उसको काफी कमजोरी महसूस हो रही थी और वो दुखी भी लग रहा था। He was certain that this was the last day of his life. वो बिल्कुल निश्चित था कि यही दिन उसकी जिंदगी का आखिरी दिन है। एट द ऑपोजिट एंड, और दूसरी विपरीत तरफ ऑपोजिट साइड क्या था, a gate was raised and a ferocious, ferocious lion was released into the arena. तो दूसरी साइड का गेट जो है रेज मतलब वो खोला गया और ferocious means wild and dangerous, fierce बहुत ही खतरनाक, लायन शेर, रिलीज मतलब वो छोड़ दिया गया उसी एरिया में। It had been kept hungry to make it more ferocious. अब वो जो लायन था उसके लिए it pronoun use किया गया है कि उसको हैड बीन केप्ट हंग्री, उसको भूखा रखा गया था ताकि वो और भी ज्यादा खतरनाक बन जाए। Androcles was filled with fear. तो अब ये देखकर Androcles जो था वो डर के मारे, उसमें डर भर गया, but he put up a brave front. देखिए ये जो फ्रेज है put up a brave front, इसका मतलब है show that one is not afraid. मतलब अंदर दिल में तो दर्द है, डर भी है, लेकिन बाहर दिखावा कर रहे हैं कि हम बहुत बहादुर हैं। तो उसने भी ये दिखावा किया या दिखाया लोगों को कि मैं डरपोक नहीं हूँ, मुझे डर नहीं लग रहा। He put up a brave front, लोगों के आगे उन्होंने इस तरह से दिखाया कि वो नहीं डर रहे हैं। The lion saw Androcles and rushed towards him. अब उस शेर ने देखा Androcles को और भागकर गया उसकी ओर।
बाउंडिंग एंड रोरिंग तो बाउंडिंग का मतलब है कि बहुत तेज तेज छलांग लगा के और रोरिंग दहाड़ते हुए वो Androcles के पास भागा। But suddenly it stopped in its tracks लेकिन अचानक से वो रुक गया अपने ही रास्ते में। Then it moved slowly forward और उसके बाद वो धीरे धीरे आगे बढ़ा मूव्ड बढ़ा आगे, लेकिन धीरे धीरे। All its rage seemed to have melted तो पूरा जो रेज था, गुस्सा था शेर का सीम्ड प्रतीत हो रहा था मानो कि वो पिघल गया हो, दूर भाग गया हो। Androcles saw this too तो Androcles ने भी ये सब देखा। Each friend recognise the other तो हर एक फ्रेंड ने, हर एक दोस्त ने एक दूसरे को पहचान लिया। ये वही वाला शेर था जिसकी पट्टी लगाई थी उसने और जिसकी चोट ठीक करी थी Androcles ने। To everyone's amazement amazement means हैरानी। तो सबकी हैरानी के लिए वो जो लायन था, शेर था, अगेन वो क्या हुआ? लंबे लंबे छलांग लगाते हुए बढ़ा Androcles की तरफ फिर से again. But when it reached him it began to purr and rub its nose against him. लेकिन जब वो उसके पास पहुंचा तो उसने शुरू किया पर। ये जो आवाज होती है ये कैट फैमिली की जानवर निकालते हैं, पर मतलब मिमियाना। तो इस तरीके से जबकि शेर तो दहाड़ता है, तो यहाँ पे उसने मिमियाना शुरू किया और अपनी नाक को रगड़ना शुरू किया Androcles पे। Androcles hugged the lion तो Androcles ने उस शेर को गले से लगा लिया, hugged. He wept with relief and joy. Weep का पास्ट टेंस है वेप्ट, वो रोया। रिलीफ के साथ, रिलीफ मीन्स राहत और जॉय खुशी, राहत और खुशी से वो रो पड़ा। The audience और जो दर्शक थे, इंक्लूडिंग the emperor, राजा को लगाकर, राजा सहित, watched this tender sight. Tender means कोमल, नाजुक, साइट मतलब दृश्य। तो ये सब लोगों ने देखी ये नाजुक दृश्य इन ग्रेट वंडर, बड़े ही आश्चर्य से देखा इसको। People began to cheer Androcles तो अब लोगों ने चीयर मतलब तालियां बजाना शुरू कर दिया फिर Androcles के लिए, and asked for his release और उन्होंने मांगा कि वो उसको रिहा कर दिया जाए वहां से। The emperor asked Androcles to explain the lion's strange behaviour. फिर बादशाह ने पूछा Androcles को कि वो एक्सप्लेन करे, पूरा डिटेल में बताए कि इस तरीके से क्यों व्यवहार किया लायन ने, स्ट्रेंज अजीब बिहेवियर व्यवहार। When he heard the whole story, तो जब राजा ने पूरी कहानी सुनी, he heard सुनी, the emperor were also moved by the gratitude. तो एम्परर वो भी मूव्ड बाय, यहाँ लिखा है हैविंग स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, जब अचानक से अपने इमोशंस उमड़ के आते हैं, तो उसको होता है एम्परर ने सारी बात सुनी तो उनके भी इमोशंस बाहर आए और वो भी ग्रेटिट्यूड मतलब कृतज्ञता, कृतज्ञता के साथ द्रवित हो गए। एंड फ्रेंडशिप, जो दोस्ताना बिहेवियर था दोनों के बीच में, between man and the beast, आदमी और जानवर के बीच का जो ये रिश्ता था, दोस्ती थी और कृतज्ञता थी एक दूसरे के प्रति, तो उसने उनके दिल को पसीज डाला। He ordered that Androcles should be set free. फिर उन्होंने आदेश दिया कि Androcles को रिहा कर दिया जाए। He would no longer be a slave. अब वो बिल्कुल भी एक गुलाम नहीं रहेगा। नो लॉन्गर बी, अब वो नहीं रहेगा एक गुलाम। When the emperor asked Androcles what other reward he would like, तो जब बादशाह ने पूछा Androcles से कि उसको और इसके अलावा क्या चाहिए इनाम के तौर पर, Androcles replied that he did not want anything for himself, कि उसको अपने लिए तो कुछ भी नहीं चाहिए, but he wanted the lion to be set free too. लेकिन वो चाहता है, he wanted, वो चाहता है या वो चाहता था कि लायन, शेर को भी रिहा कर दिया जाए। टी डबल ओ मीन्स भी, शेर को भी रिहा कर दिया जाए। The two friends went back to the forest to live a free life. अब दोनों के दोनों दोस्त वेंट, गो का पास्ट टेंस है, चले गए वापस जंगल की तरफ, to live a free life, एक स्वतंत्र जीवन जीने के लिए दोनों के दोनों दोस्त फिर से जंगल की तरफ चले गए। सो फ्रेंड्स, इस कहानी से हमको यही शिक्षा मिलती है कि हम लोगों को दूसरों के प्रति काइंड, काइंडनेस दिखानी चाहिए और हमको आभार भी व्यक्त करना चाहिए, थैंक यू बोलना चाहिए उन लोगों को जिन्होंने कठिन समय में हमारी मदद की थी। तो दोनों ही समय में जैसे आप देखोगे कि लायन ने भी Androcles की मदद की और Androcles ने भी जब लायन दर्द में था तो उसकी मदद की थी। तो यही हमारी आज की स्टोरी का मॉरल था। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए friends. Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।